हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी साइकोलॉजी क्लासेस में। आज हम आपको diabetes के बारे में बताने जा रहे हैं। तो diabetes को क्या है, हिंदी में Madhumeh बोलते हैं। Diabetes के बारे में आइए थोड़ा देखते हैं। तो इसमें लिखा है, जब शरीर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है तो इस स्थिति को diabetes कहा जाता है। यह इंसुलिन की कमी के कारण होता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो पाचन से बनता है। यह हमारे शरीर में खाने को ऊर्जा में बदल देता है। साथ ही इंसुलिन ही हमारे शरीर में शुगर की मात्रा को कंट्रोल करने में मदद करता है। इसका मतलब ये है कि जब भी हमारे जो शरीर है उसमें ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है तो हमें diabetes नाम की एक बीमारी हो जाती है, जिसको हिंदी में Madhumeh कहते हैं। और जो इंसुलिन हार्मोन होता है, इंसुलिन हार्मोन क्या करता है कि जो भी आ, जो भी अपन खाना खाते हैं तो जो खाना खाते हैं उसको ऊर्जा में बदलने का काम इंसुलिन हार्मोन करता है, ठीक है ना। तो इंसुलिन हार्मोन जब, इंसुलिन हार्मोन क्या है, इंसुलिन हार्मोन जब कम बनने लगता है हमारी बॉडी में तो ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से हमें शुगर होती है। अगर इंसुलिन हार्मोन बॉडी में रहता है तो ये शुगर को कंट्रोल करके रखता है, मतलब ये ग्लूकोज को कंट्रोल करके रखता है, जिसकी वजह से जो diabetes का लेवल है वो बढ़ता नहीं है, ठीक है। Diabetes लगातार एक गंभीर बीमारी बनती जा रही है। इसके रोगियों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। Diabetes व्यक्ति को अंदर से धीरे धीरे खोखला कर सकती है, इसे धीमी मौत भी कहा जा, जाता है, ठीक है। तो इसे धीमी मौत भी कहा जाता है। देखिए इंडियन diabetes फेडरेशन, देखो अच्छे से देख सकते हो आप, इंडियन diabetes फेडरेशन आईडीएफ, इसको आईडीएफ बोलते हैं शॉर्ट में, क्योंकि इंडियन diabetes फेडरेशन, ठीक है। तो आईडीएफ के अनुसार भारत में लगभग सात करोड़ लोग diabetes के शिकार हैं। Diabetes से हमारे शरीर में कई बीमारियों का जन्म होता है। तो यही बात ये है कि diabetes जो है लगातार एक गंभीर बीमारी बनती जा रही है, उसका यही कारण है कि diabetes से अन्य बीमारियां भी उत्पन्न होने लगती हैं। इसकी वजह से इंसान क्या है कि धीरे-धीरे लोगों की किडनी पे बहुत प्रभाव पड़ता है, आँखों पे भी पड़ता है, और इसकी वजह से क्या है लोगों को, लोग बीमार होने लगते, बीमारी जो है और ज़्यादा बढ़ती जाती हैं, उन्हें परेशानियां और ज़्यादा बढ़ती जाती हैं। और diabetes को धीमी मौत इसलिए कहा गया है क्योंकि ये और भी बीमारियों को बढ़ा देता है, ठीक है ना। क्या है ये जो है उसको मैंने आपको नॉर्मल लैंग्वेज में बताया था, और ये जो है साइकोलॉजी जो ये है मैंने साइकोलॉजी की बुक से लिखा है, तो इसको मैंने यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ। जो diabetes है तो जब शरीर में इंसुलिन हार्मोन की मात्रा कम हो जाती है तो Madhumeh नामक रोग हो जाता है। मानव शरीर में इंसुलिन का स्रावण अग्नाशय से होता है। इंसुलिन रुधिर में शर्करा ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। तो रुधिर ये मतलब रक्त, ठीक है ना। रुधिर का मतलब होता है रक्त, रक्त शर्करा मतलब ग्लूकोज, ठीक है। ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। शरीर में इसकी कमी होने से रुधिर रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। इसी स्थिति को मधुमेह कहते हैं। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो कि पाचक ग्रंथि से बनता है। और वही बात जो मैंने अभी आपको पहले बताई है कि इंसुलिन हार्मोन क्या है कि जब कम हो जाता है तो Diabetes हो जाता है, जिसको मधुमेह कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, इसी वजह से अब आगे देखते हैं, वो जो मैंने पहले बताई है वही थी, ठीक है। ये देखो आप उसकी लैंग्वेज यहाँ पे भी देख सकते हो। इसका कार्य शरीर के अंदर भोजन को ऊर्जा में बदलना होता है। यह है हार्मोन्स शरीर में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करता है। मधुमेह हो जाने पर शरीर को भोजन से ऊर्जा बनाने में कठिनाई होती है। ऐसी स्थिति में ग्लूकोज का बढ़ा हुआ स्तर शरीर में विभिन्न अंगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है। मधुमेह को धीमी मौत भी कहा जाता है। इस बीमारी का सबसे बुरा पक्ष यह है कि यह शरीर में कई अन्य बीमारियों को भी निमंत्रण देती है। यह रोग महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में अधिक होता है। मधुमेह ज़्यादातर वंशानुगत कारणों से होने वाले मधुमेह को टाइप वन और असंतुलित जीवन शैली के कारण होने वाले मधुमेह को टाइप टू श्रेणी में रखा गया है। तो आप ऐसे देख सकते हैं कि जो मैंने पहले बताया था, जो पहले जो पैराग्राफ था उसमें मैंने बताया था धीमी मौत भी कहा जाता है। इस बीमारी का सबसे बुरा पक्ष यह है कि यह शरीर में कई अन्य बीमारियों को भी नियंत्रण देती है। तो मैंने बताया ना कि जो जिसे Diabetes होती है उसे अन्य कई बीमारियाँ भी हो जाती हैं, इसीलिए इसको धीमी मौत कहा जाता है। अब यह रोग महिलाओं की अपेक्षा, तो ये क्या है कि जो Diabetes है वो महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों में अधिक होता है। और जो जेनेटिक होने की वजह से किसी को अगर मधुमेह हो जाता है तो इसको टाइप वन की श्रेणी में रखा गया है। और अनु अनु असंतुलित जीवन शैली के कारण जिसको होता है उसको अगर किसी की जीवन जीवन शैली है जो असंतुलित चल रही है, जैसे कि एक संतुलन में बना के नहीं रखा है, जैसे किसी का वजन बढ़ जाना और टाइम पर ना उठना, टाइम पे खाना ना खाना, ये सब चीज़ें जो है इनका ध्यान ना रखने की वजह से तो ये है कि असंतुलित जीवन शैली हो जाती है, जिसके कारण मधुमेह हो जाता है, उसको टाइप टू की श्रेणी में रखा गया है, ठीक है। तो मधुमेह के मरीजों में सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक होती हैं। जो व्यक्ति मधुमेह से ग्रस्त होते हैं उनमें हार्ट अटैक का खतरा सामान्य व्यक्ति से पचास गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। इसका लंबे समय तक इलाज न कराने पर यह आँखों की रेटिना को नुकसान पहुंचा सकता है और व्यक्ति हमेशा के लिए अंधा हो सकता है। यही है कि जिसे साई जिसे Diabetes होगा उसमें हार्ट अटैक के चांस एक सामान्य व्यक्ति की अपेक्षा फिफ्टी परसेंट जो है अधिक रहते हैं, ठीक है ना। जिसकी वजह से और अगर किसी में।
सामान्य व्यक्ति से पचास गुना ज़्यादा होता है। और ये है अगर किसी में डायबिटीज़ है तो वो ज़्यादा अगर लंबे समय तक उसका इलाज ना कराया जाए तो वह आँखों की रेटिना पर एक नुकसान पहुँचा सकता है, जिसकी वजह से व्यक्ति हमेशा के लिए अंधा भी हो सकता है, ठीक है। मधुमेह के प्रकार, तो मधुमेह के प्रकार क्या हैं? डायबिटीज, देखिए मधुमेह के प्रकार देखिए ये लिखे हैं मधुमेह के प्रकार। मधुमेह के दो प्रकार होते होते हैं और होता है डायबिटीज इंसिपिड्स और डायबिटीज मेलिटस। ओके, तो डायबिटीज इंसिपिड्स के बारे में देखते हैं। देखिए I hope आप सभी को अच्छा दिख रहा होगा। डायबिटीज़ इंसिपिड्स, डायबिटीज़ इंसिपिड्स रोग के अंतर्गत रोगी के मूत्र में शर्करा नहीं होती है। यह रोग पीयूष ग्रंथि को वैसोप्रेसिन अथवा मूत्ररोधी हार्मोन के स्राव में विक्षोभ के कारण उत्पन्न होता है। मतलब यह है कि जो डायबिटीज़ इंसिपिड्स है, इस अगर डायबिटीज़ इंसिपिड्स किसी को होता है, जिसको मतलब ये समझ लो अगर किसी को किसी की यूरिन में अगर शर्करा की मतलब ग्लूकोज की मात्रा नहीं होती है तो इस तरीके अगर नहीं होती है तो इसको क्या है, पीयूष, यह रोग पीयूष ग्रंथि को वैसोप्रेसिन अथवा मूत्ररोधी हार्मोन के स्राव में विक्षोभ के कारण उत्पन्न होता है। तो यही है जो पीयूष ग्रंथि होती है, अगर उसमें वैसोप्रेसिन अथवा मूत्ररोधी जो हार्मोन होता है, अगर उसमें एडीएच बोलते हैं जैसे, अगर उसका जो स्राव है वो विक्षोभ के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है। तो ये समझ सकते हैं कि डायबिटीज़ इंसिपिड्स वो होता है जिसमें अगर किसी के यूरिन में ग्लूकोज की मात्रा नहीं हो रही है, ठीक है। और ये इसको, ये आपको सही, I think आप सभी को सही दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा हो तो आप अपने मोबाइल की फुल स्क्रीन पे इसको देखिएगा तो आपको पूरा दिखेगा, ठीक है ना। डायबिटीज़ मेलिटस, तो डाय इसका जो दूसरा प्रकार है वो है डायबिटीज़ मेलिटस। तो मेलि डायबिटीज़ मेलिटस साधारण भाषा में डायबिटीज़ नाम से जाना जाता है, जिसमें लैंगरहैंस की कोशिकाएं पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन हार्मोन का निर्माण नहीं कर पाती हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो डायबिटीज़ है और मेलिटस, डायबिटीज़ मेलिटस है, इसको साधारण भाषा में डायबिटीज़ ही कहा जाता है, ठीक है, या डायबिटीज़ के नाम से ही जानते हैं, जिसमें लैंगरहैंस की कोशिकाएं पर्याप्त मात्रा पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन हार्मोन का निर्माण नहीं कर पाती हैं। तो अपनी बॉडी में जो लैंगरहैंस है उसकी जो कोशिकाएं हैं तो पर्याप्त मात्रा में वो इंसुलिन हार्मोन को नहीं बना पाती हैं, जिसके कारण जो ब्लड है, रुधिर में उपस्थित ग्लूकोज का उपापचय नहीं होता है, जो ग्लूकोज इंसुलिन नहीं बना पाती हैं, जिसकी वजह से जो अपने रक्त में जो ग्लूकोज होता है उस उसका उपापचय नहीं हो पाता है।
मतलब ये समझ लो कि उसकी जो ग्लूकोज के द्वारा जो ऊर्जा या बॉडी से जो भी ऊर्जा बननी होती है तो वो क्या है, बॉडी में रक्त रक्त के थ्रू जाती है तो वो चीज़ इंसुलिन हार्मोन जब नहीं बनता है तो उसके कारण वो नहीं हो पाती है, ठीक है। ग्लूकोज मूत्र द्वारा निकलने लगता है, जिसमें रोगी को पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा नहीं मिल पाती है। इसमें रोगी को बहुत प्यास लगती है तथा बार बार मूत्र आता है, इसीलिए इसे इसलिए सॉरी मूत्र आता है। इंसुलिन के टीके लगातार लेने एवं शर्करा रहित पेय पदार्थों के उपयोग द्वारा ही इसे नियंत्रित किया जा सकता है। मतलब ये है, अगर क्या है कि इंसुलिन हार्मोन का निर्माण नहीं होता है, जिसकी वजह से ब्लड में जो ग्लूकोज होता है उसकी जो ग्लूकोज को एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से ये दिक्कत आती है कि ग्लूकोज है जो वो यूरिन के थ्रू बाहर निकलने लगता है और जो पेशेंट होता है diabetes का उसको वीकनेस फील होने लगती है और एनर्जी नहीं होती। और क्या है कि इसमें उसको एनर्जी नहीं मिल पाती है और उसको प्यास ज़्यादा लगती है तथा बार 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 मूत्र आता है। इंसुलिन के टीके, अब क्या है, इन इंसुलिन को संतुलित रखने के लिए, इंसुलिन की बॉडी में इंसुलिन की मात्रा को पर्याप्त रखने के लिए अगर इसके इंजेक्शन्स होते हैं वो भी लगवा लेते हैं लोग, तो उसको टाइम टाइम पे लगवाना चाहिए। या या ग्लूकोज़ रहित, मतलब जिन जिन चीज जिन चीज़ों में ग्लूकोज़ ना हो, सॉरी जिन चीज़ों में जो खाने वाली हैं, जैसे कोई भी समझ लो खाने वाली कोई ऐसी चीज़ें जिनमें ग्लूकोज़ ना हो तो उनको खाना चाहिए, ठीक है। इससे भी ग्लूकोज़ को नियंत्रित किया जा सकता है। अब मधुमेह से बचाव के उपाय, तो बचाव के उपाय क्या हैं? मधुमेह से बचाव के लिए मधुमेह रोगियों को कुछ उपाय दिए गए हैं, वो अपनाने चाहिए। जैसे कि मधुमेह रोगियों द्वारा शुरू से ही खाने पीने की सही आदतें डालने से मधुमेह रोग से बचा जा सकता है। चीनी, मिठाई तथा चॉकलेट आदि की व्यसनीय न बनाकर उन्हें ताज़े फल, हरी सब्जियाँ, अंकुरित आहार खाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। मतलब ये है जो मधुमेह के पेशेंट होते हैं उनको कोई भी ऐसी शर्करा वाली चीज़ें नहीं खाना चाहिए, बल्कि अगर पॉसिबल हो तो वो मिठाई ना खाएं, फ्रूट्स वगैरह खा सकते हैं जिनमें ग्लूकोज़ की मात्रा अधिक ना होती हो। ओके। अब क्या है कि मधुमेह पारिवारिक इतिहास रखने वाले व्यक्तियों को 35 वर्ष की आयु के पश्चात स्वेच्छा से आहार नियंत्रण प्रारंभ कर देना चाहिए, क्योंकि आगे उन्हें मधुमेह होने का खतरा बना रह सकता है। तो मतलब यही कह रहे हैं जो पारि पारिवारिक इतिहास रखते हैं उनकी वजह से अगर किसी को ये है, अगर 35 वर्ष की आयु हो चुकी है, उससे अधिक होने वाली है, तो आप क्या करते हैं कि अगर कोई व्यक्ति अपना जो अपनी इच्छा के अनुसार जो चीज़ें हैं उनको खाना है। अगर जो ग्लूकोज अपने जो खाने पर नियंत्रण रखना है, जिसकी वजह से उन्हें diabetes नहीं होगी। ओके, मधुमेह रोगियों द्वारा शुरू से ही व्यवस्थित दिनचर्या और योगाभ्यास करने की आदत डालनी चाहिए। बचपन से शारीरिक श्रम का महत्व समझ लेने से भावी ज़िंदगी अत्यंत सुखमय रहती है। जो मधुमेह के पेशेंट होते हैं उनको अपनी जो व्यवस्थित दिनचर्या होती है, मतलब जो दिन स्टार्टिंग से सुबह से लेके शाम तक जो भी वर्क होता है उसको अच्छी तरीके से करना चाहिए और पॉसिबल हो तो योगा भी करें, जिसकी अच्छी आदतें डालें, जिसकी वजह से ये है कि बचपन से ही शारीरिक श्रम मतलब कि जो फिजिकली वर्क और रहता है उसको भी करना चाहिए शारीरिक श्रम। तो ये है कि मैं उसके महत्व को समझ लेना चाहिए, जिससे ज़िंदगी सही रहती है और मधुमेह होने का खतरा कम हो जाता है, बच सकते हैं। मोटे व्यक्तियों में मधुमेह होने का प्रतिशत अन्य लोगों की अपेक्षा अधिक होता है, इसलिए उन्हें अपना वजन कम करने का त्वरित एवं गंभीर प्रयास करना चाहिए। यही है कि जो मोटे लोग होते हैं उन्हें उन्हें diabetes होने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। पॉसिबल है अगर उन्हें बचना है तो इससे उन्हें अपना वज़न कम कर लेना चाहिए, जिससे जिसकी वजह से वो बच सकते हैं। मधुमेह रोगी को चाहिए कि वह अपने भोजन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ा दे। प्रोटीन का काम शरीर की मरम्मत करना होता है और मधुमेह रोगी के लिए यह बहुत ज़रूरी पोषक तत्व होता है। इसके साथ ही अपने भोजन में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी कम कर देनी चाहिए, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट शुगर में परिवर्तित हो जाती है और यही शुगर आपको नुकसान पहुंचाती है। तो ये जो है सबसे अच्छा पॉइंट है कि मधुमेह जो मधुमेह का पेशेंट है उसको खाने में ऐसी चीज़ें खाना चाहिए जिसमें प्रोटीन हो। और प्रोटीन क्या करता है, प्रोटीन का काम होता है शरीर की मरम्मत करना, मतलब ये थोड़ा वो स्ट्रॉन्ग बनाने की प्रक्रिया को शुरू कर देता है, बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने की, ठीक है। तो और मधुमेह रोगी के लिए बहुत ज़रूरी है कि पोषक तत्व, तो ये है कि मधुमेह जो diabetes के पेशेंट होते हैं उनको पोषक तत्वों की बहुत आवश्यकता होती है। इसके साथ ही वह अपने जो क्या है कि diabetes पेशेंट होते हैं और वो अपने खाना में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा को कम करें, और जिसकी वजह से जो क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है वो शुगर में परिवर्तित हो जाता है और यही कारण है कि शुगर आपको नुकसान पहुंचाती है। इसी वजह से डॉक्टर्स कहते हैं कि आप मल्टी जो आटा रहता है उसकी रोटियां खाइए, गेहूं की मना करते हैं क्योंकि गेहूं में कार्बोहाइड्रेट अधिक रहता है, ठीक है, इसी वजह से मना करते हैं। तो अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो आप इनसे बच सकते हैं, diabetes होने का खतरा आपको नहीं होगा फिर। इसलिए वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you so much and अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।